हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 26 फरवरी और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 26 फरवरी 2024 के most important daily current affair के क्वेश्चंस के बारे में। वीडियो अगर पसंद आएगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना। चैनल पर अगर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। शुरुआत करेंगे अपने वही पुराने सेगमेंट रिवीजन से। कल हम लोगों ने पढ़ा था केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस मनाया गया 24 फरवरी को। साथ ही साथ में विशेष बाघ संरक्षण बल ये अरुणाचल प्रदेश स्थापित करने जा रहा है, इसके लिए राष्ट्रीय स्तर पर इसे मंजूरी मिल रही है, इसके लिए ये प्रयास कर रहा है। हर घर जल योजना में 100% संतृप्त जल हासिल करने वाला पूर्वोत्तर का पहला और देश का 10वां राज्य भी बन गया है अरुणाचल प्रदेश। इसके अलावा केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर जी ने गुवाहाटी में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के चौथे संस्करण का शुभारंभ किया। केंद्रीय सतर्कता आयोग ने सतर्कता आयुक्त नियुक्त किया है ए एस राजीव को। और अभी हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्रीज ने देश के कुछ प्रमुख आईआईटी संस्थानों के साथ मिलकर के हनुमान नाम से एआई मॉडल बनाया हुआ है, या कहीं इसके बनाने की बात करी है। टेक महिंद्रा ने आर्केड साइबर टेक की 100% हिस्सेदारी को एक्वायर कर लिया है, 100% एक्विजिशन कर लिया है। और अभी आईआईटी गुवाहाटी ने भारत का सबसे बड़ा ड्रोन पायलट प्रशिक्षण संस्थान लॉन्च किया है। पद्म विभूषण और पद्म भूषण इन दोनों सम, नागरिक सम्मानों से सम्मानित सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील रहे फली एस नरीमन जी का निधन हो गया है। ये टॉप 9 Current affairs के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया है क्विकली एक मिनट में रिवीजन। बात करेंगे आज की Current affairs की, लेकिन उससे पहले आपको बता दें mjt ऐप पर इसकी क्विज और पीडीएफ आपको बिल्कुल फ्री में मिलती है। आप रोजाना के पीडीएफ और क्विज प्राप्त कर सकते हैं, साथ ही साथ मंथली, वीकली सारी पीडीएफ आपको यहाँ पर मिलेगी। हमारे वीडियो कोर्सेज और ई बुक लेना है तब भी आप यहाँ पर रुक कर सकते हैं। mjt ऐप आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिलेगा। पहला क्वेश्चन, 1 मार्च 2024 को कहां पर 3 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन किया जाएगा? तो दोस्तों 1 मार्च से शुरू होने जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव। इस बार का अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव ये होगा कोलंबो में। कोलंबो आप जानते हो श्रीलंका में है, तो यहाँ पर ये आयोजित किया जाएगा। यहाँ पर देखो Swami Vivekananda cultural centre high commission of India Colombo में जो है वहां से इन्होंने अनाउंसमेंट किया हुआ है। तो कोलंबो में श्रीलंका में ये 1 मार्च से 4 मार्च तक आयोजित किया जाएगा। श्रीलंका की संसद में 4 मार्च को श्रीमद् भागवत गीता की एक प्रति भी प्रस्तुत की जाएगी वहां की संसद में। पिछला संस्करण कुरुक्षेत्र हरियाणा में हुआ था, याद होगा आपको, अभी ज्यादा दिन नहीं हुए हैं, 7 से 24 दिसंबर 2023 को ही आयोजित हुआ था, ठीक है। तो ये हरियाणा में हुआ था, लेकिन ये कहाँ पर हो रहा है? कोलंबो में, श्रीलंका में हो रहा है। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव गीता के प्रति अवेयरनेस फैलाने के लिए, गीता के महत्व को बताने के लिए ये आयोजित किया जाता है। अब पिछले दिनों में कुछ और भी महोत्सव आयोजित हुए हैं, उनको हम लोग रिकॉल कर लेंगे। देखो अभी समरक्का सरलम्मा जतारा आदिवासी महोत्सव मनाया गया, जिसे हम लोग मेदाराम जतारा महोत्सव कहते हैं, और ये बहुत बड़ा मेला होता है मेदाराम जतारा, ये तेलंगाना में होता है। अंतर्राष्ट्रीय पर्पल फेस्टिवल गोवा में हुआ, यहीं पर होता है ये। जल इतिहास उत्सव दिल्ली में हुआ, मेरा हांगचोम्बा महोत्सव मणिपुर में हुआ, जास्कर महोत्सव लद्दाख में हुआ। लद्दाख में ही दोस्तों लोसर फेस्टिवल भी मनाया जाता है। ग्यारहवां अंतर्राष्ट्रीय कठपुतली महोत्सव ये चंडीगढ़ में हुआ। नागी पक्षी महोत्सव बिहार में हुआ। चौथा रुसोमा ऑरेंज फेस्टिवल नागालैंड में हुआ। सांभर महोत्सव राजस्थान में हुआ और पक्के पागा हार्निवल फेस्टिवल अरुणाचल प्रदेश में हुआ। आगे, हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री कौन बनाए गए? तो देखो, पाकिस्तान में चुनाव तो काफी दिन पहले ही हो गया था, लेकिन चुनाव के बाद अभी तक सरकार नहीं बन पा रही थी। क्यों? क्योंकि किसी की बहुमत में आई नहीं सरकार, जैसा कि यहाँ पर होता रहा है, आज तक कभी भी बहुमत में सरकार नहीं बनी हुई है, तो इस बार भी नहीं बना था। इस बार लेकिन बहुत ही अचंभे वाला रिजल्ट आया। मतलब आप समझो, इमरान खान जो कि पूर्व प्रधानमंत्री थे, जो फिलहाल के लिए जेल में बंद हैं, उनकी वहां के चुनाव आयोग ने उनकी पार्टी का सिंबल भी छीन लिया था उनसे। उनकी पार्टी का सिंबल बैट है, पूछा जा सकता है, तो ये बैट उनसे छीन लिया गया था, यानी उनकी पार्टी के पास कोई चुनाव चिन्ह ही नहीं था। उनके जितने भी उम्मीदवार थे वो निर्दलीय रूप से लड़े हुए थे। अब निर्दलीय लड़े हैं तो किसी का कुछ चुनाव चिन्ह होगा, किसी का कुछ चुनाव चिन्ह होगा। और ऊपर से इमरान खान खुद जेल में है, वो बाहर निकल करके प्रचार नहीं कर पाए। एक बार वो ऑनलाइन प्रचार करने की कोशिश की, ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस करने की कोशिश किए, तो पाकिस्तान सरकार ने पाकिस्तान में इंटरनेट ही बंद कर दिया था। इन सब चीजों के बावजूद यहाँ तारीफ करनी होगी इमरान खान की कि वहां पर 101 सीटें अकेले दम पर जीत गया, बिना किसी सपोर्ट के। समझो एक प्रकार से इनकी जो पार्टी के मेंबर्स थे जो निर्दलीय लड़ रहे थे वो 101 सीटें ले आए। वहीं जो पूर्व प्रधानमंत्री मतलब जो इमरान खान को जेल भेजे हैं शहबाज शरीफ, वो भी उनकी भी पार्टी ने इतना नहीं पाया है, और तो और बिलावल भुट्टो की पार्टी ने भी इतना सीटें नहीं जीती हुई हैं। तो कुल मिला जुला करके लेकिन हुआ यही कि बाकी सारी पार्टियां एक हो गई और इमरान खान से बोली कि तुम रहो भैया जेल में ही, है ना। तो शहबाज शरीफ जो है ये प्रधानमंत्री फिर से बन गए हैं। शहबाज शरीफ नवाज शरीफ के भाई हैं। अटकलें लगाई जा रही थी कि नवाज शरीफ बनेंगे, लेकिन काफी कुछ राजनीति हुई और शहबाज शरीफ ही प्रधानमंत्री बनेंगे। ठीक है, अब इनकी जो पार्टी है उसने सम, तीन पार्टियों के साथ मिलकर के गठबंधन किया है। PMLN, PPP और MQMP, इन सभी पार्टियों ने गठबंधन किया हुआ है। देखो इनकी शहबाज शरीफ वाली पार्टी जो है PMLN, ये 79 सीटें जीती हुई थी। चौवन सीटें बिलावल भुट्टो की पार्टी ने जीती थी PPP, 17 सीटों के साथ MQMP party ने जीता हुआ था। तो अब ये तीनों पार्टी गठबंधन करके फिर से बन गए हैं और इसमें पाकिस्तान के नए राष्ट्रपति को इन्होंने आसिफ अली जरदारी को बनाया है, ये भी दोबारा बने हैं। शहबाज शरीफ को प्रधानमंत्री बनाया है। ठीक है जी, इमरान खान 101 सीटें जीते थे, सबसे ज्यादा सीटें जीते थे, लेकिन उसके बावजूद भी क्योंकि बहुमत नहीं था इसलिए नहीं बना पाए। पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान जो जेल में हैं, ये तोशेखाना के आरोप में जेल में हैं। बैट इनका चुनाव चिन्ह है, ये पूछा जा सकता है आपसे। अब पाकिस्तान कहाँ पर है? तो देखिए ये रहा अपना प्यारा भारत, यहीं पर पड़ोसी है पाकिस्तान।
मुझे नहीं लगता इसको बताने की जरूरत पड़ेगी। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है, पाकिस्तानी रुपया यहाँ की करेंसी होती है। आगे यहाँ पर पिछले दिनों में कुछ जो प्रधानमंत्री और जो राष्ट्रपति बने हैं उनको हम लोग रिकॉल करेंगे। फिनलैंड के राष्ट्रपति अभी अलेक्जेंडर स्टब बने थे। कजाकिस्तान के प्रधानमंत्री बने थे ओल्जास बर्टेनो। यमन के नए प्रधानमंत्री बने हैं अहमद अवद बिन मुबारक और मलेशिया के सत्रहवें राजा बने सुल्तान इब्राहिम। भूटान के प्रधानमंत्री सेरिंग टोबगे बने। डेनमार्क के नए राजा बने प्रिंस फ्रेडरिक। फ्रांस के सबसे युवा प्रधानमंत्री बने गैब्रियल अटल और कुवैत के नए अमीर बने हैं Sheikh Mishal Al Ahmad Al Jaber Al Sabah. Argentina के राष्ट्रपति बने जेवियर माइली और पोलैंड के अगले प्रधानमंत्री बने हैं डोनाल्ड टस्क। लग्जमबर्ग के नए प्रधानमंत्री बने हैं लुइक फ्रीडेन। ठीक है, ये रिवीजन कोई जरूरी नहीं सब आपको एक ही बार में याद हो जाए, बिल्कुल परेशान मत होना। धीरे धीरे रोजाना दूसरे तीसरे चौथे दिन जब भी आता है मैं आपका रिवीजन कराता हूँ, आप ऐसे रिवीजन करते रहोगे तो हो जाएगा। ठीक है ना। चलिए, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ 2030 तक अपने द्विपक्षीय व्यापार को दोगुना करने पर सहमति जताई है? तो दोस्तों भारत ने अभी ग्रीस के साथ 2030 तक अपने द्विपक्षीय व्यापार को डबल करने पर सहमति जताई है। ग्रीस के प्रधानमंत्री आए हुए हैं भारत में। अभी आपने देखा नौवां रायसीना डायलॉग हुआ भारत में, नौवां रायसीना डायलॉग जो हुआ, रायसीना डायलॉग, ठीक है ना, ये दिल्ली में ही होता है हर बार, तो इस बार भी हुआ दिल्ली में और इसमें चीफ गेस्ट के रूप में इन्हीं को बुलाया गया था, ग्रीस के प्रधानमंत्री को। इनका नाम क्या है? क्यारिकोस मित्सोटाकिस। तो क्यारिकोस मित्सोटाकिस जो है इनको इनवाइट किया गया और यहाँ पर इनके साथ द्विपक्षीय व्यापार समझौते भी हुए। बहुत सारे मुद्दों पर समझौते हुए, अंतरिक्ष को लेकर के, फार्मास्यूटिकल को लेकर के, shipping, communication, defence, agriculture, maritime, air connectivity, इन सब पर यह चर्चा हुई। तो ग्रीस के प्रधानमंत्री और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मुलाकात होने के बाद ये दोनों ने लक्ष्य रखा कि 2030 तक अपना द्विपक्षीय व्यापार डबल कर लिया जाए। ग्रीस की अगर बात करें तो ग्रीस देखो, अगर मैप में आप देखोगे तो ये रहा अपना प्यारा भारत। ग्रीस आपको दिख जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर ग्रीस। ग्रीस वही है जिसकी राजधानी एथेंस होती है और जहां पर ओलंपिक खेलों की शुरुआत हुई थी, याद है ना, अठारह सौ, अठारह सौ छियानवे में पहला ओलंपिक खेला गया था ग्रीस की एथेंस में। तो ग्रीस की राजधानी एथेंस होती है। अच्छा, मैंने आपको एक आईमेक डील बताई थी जो अभी जी ट्वेंटी में आया था चर्चे में। आईमेक डील, आईमेक क्या है? India Middle East Europe economic corridor. तो इसके तहत क्या होगा कि गुजरात से यहीं से एक कॉरिडोर निकलेगा, समुद्री माध्यम, माध्यम में जाएगा, फिर यहाँ यूएई में जाएगा, यूएई में रोड माध्यम में, फिर उसके बाद सऊदी अरेबिया में जाएगा, यहाँ से बाई रोड होते हुए, इसके बाद इधर जॉर्डन, फिर इसराइल होते हुए तब ये निकलेगा और ग्रीस में जाकर के मिलेगा। यहाँ पर हम लोग तुर्की को बाईपास कर रहे हैं, है ना। तो ये आईमैक है, India Middle East Europe economic corridor. इसके तहत इंडिया को, मिडल ईस्ट को और यूरोप को कनेक्ट किया जा रहा है। ठीक है, ये अभी प्रस्तावित है, अभी ये कॉरिडोर बना नहीं है, बनने से पहले यहाँ पर ये लोग युद्ध करवा दिए इसराइल और हमास के बीच में, है ना। फिलहाल जो भी हो, ग्रीस भी इससे कनेक्ट हो रहा है, तो ये बड़ी बात है।
और बाकी मैंने आपको ग्रीस के बारे में बताया ही, यूरोपियन कंट्री है, यूरोपियन यूनियन का सदस्य है, यूरो इसकी करेंसी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार आठवीं एशिया आर्थिक वार्ता कहां पर आयोजित की जाएगी? तो आठवीं एशिया आर्थिक वार्ता इस बार पुणे में, महाराष्ट्र में आयोजित की जाएगी। ये एशिया में इकोनॉमिक को बढ़ावा देने के लिए एक वार्ता होती है, एक डायलॉग होता है। तो एशिया इकोनॉमिक डायलॉग जो है ये आठवां संस्करण है। पुणे महाराष्ट्र में 29 फरवरी से 2 मार्च तक आयोजित किया जाएगा। इसमें 46 से ज्यादा स्पीकर हिस्सा लेंगे 11 देशों से, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है ये 11 देश एशिया के ही होंगे। तो एनुअल जियो इकोनॉमिक कॉन्फ्रेंस ये होगा। इस बार की थीम है geo economic challenges in an era of flux. Okay, तो इसकी अध्यक्षता गौतम बम्बावले करेंगे। अगला क्वेश्चन, हाल ही में बैंक ऑफ इंडिया का गैर कार्यकारी अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो दोस्तों अभी तीन बैंकों के नए गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं, नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं। ये कैबिनेट की अपॉइंटमेंट कमेटी के द्वारा ये नियुक्ति की गई है। तो यहाँ पर बैंक ऑफ इंडिया के नए गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं एम आर कुमार, ठीक है। देखो bank of India, UCO bank और इंडियन ओवरसीज बैंक, ये तीन बैंकों के गैर कार्यकारी निदेशक नियुक्त किए गए हैं। तो यहाँ पर देखो ये लिस्ट है आपके सामने, इन तीनों को तीन तीन साल के कार्यकाल के लिए नियुक्ति की गई है। तीनों ही सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के गैर कार्यकारी अध्यक्ष यानी नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन होंगे। तो बैंक ऑफ इंडिया के बने हैं एम आर कुमार, याद होगा एम आर कुमार कभी एल आई सी के हुआ करते थे चेयरमैन। इंडियन ओवरसीज बैंक के गैर कार्यकारी अध्यक्ष होंगे श्रीनिवास श्रीधर और यूको बैंक के गैर कार्यकारी अध्यक्ष होंगे अराव मुदन कृष्ण कुमार। क्लियर है? आगे कुछ और नियुक्ति जो हुई थी उसको रिकॉल करेंगे। तो देखो तीन तो यही नियुक्ति हुई, इसके अलावा ए एस राजीव को अभी केंद्रीय सतर्कता आयुक्त में सतर्कता आयुक्त नियुक्त किया गया है, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त नहीं नियुक्त किया गया है, ध्यान रखिएगा ये सतर्कता आयुक्त नियुक्त किए गए हैं। संजय कुमार जैन आईआरसीटीसी के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक हैं। रणजीत कुमार अग्रवाल आईसीएआई के नए अध्यक्ष हैं। अजय कुमार चौधरी एनपीसीआई के गैर कार्यकारी अध्यक्ष हैं और स्वतंत्र निदेशक। नवीन ताहिलियानी को टाटा डिजिटल ने अपना एमडी और सीईओ बनाया। रवि कुमार झा ये एलआईसी म्यूचुअल फंड के एमडी और सीईओ हैं। लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी भारतीय सेना के नए उप प्रमुख हैं। पवन कुमार को वित्त मंत्रालय में मुख्य सलाहकार नियुक्त किया गया है। वहीं पीएस दिनेश कुमार कर्नाटक हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश हैं। अनिल कुमार लोहाटी भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी ट्राई के नए अध्यक्ष हैं। ए एन प्रमोद जी को नियुक्त किया गया नौसंचालन नौसेना संचालन का महानिदेशक और अरविंद पनगड़िया सोलहवें वित्त आयोग के चेयरमैन बनाए गए हैं। अगला, हाल ही में किसने सर्वोच्च न्यायालय में आयुष समग्र कल्याण केंद्र का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ साहब, ये भारत के पचासवें नंबर के सीजेआई हैं। तो इन्होंने अभी हाल ही में आयुष समग्र कल्याण केंद्र का उद्घाटन किया है और ये सुप्रीम कोर्ट के ही परिसर में उद्घाटन किए हुए हैं। ठीक है जी, तो ये आयुष होलिस्टिक वेलनेस सेंटर जो होगा ये अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान के साथ समझौता करके स्थापित किया गया है। ठीक है जी। अच्छा, अब सुप्रीम कोर्ट आया है तो सुप्रीम कोर्ट पिछले दिनों में क्यों क्यों चर्चे में रहा था उसको हम लोग रिकॉल कर लेंगे। अभी मैंने कल की वीडियो में आपको बताया था कि एक वरिष्ठ वकील थे फली एस नरीमन, इनका निधन हो गया है पंचानवे वर्ष की उम्र में। इसके अलावा कुलदीप टीटा को दोस्तों चंडीगढ़ का नया मेयर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा नियुक्त किया गया। आ, कारण था कि कंट्रोवर्सी बहुत ज़्यादा हो गई थी, सुप्रीम कोर्ट में मामला गया था। इसके अलावा दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने अभी चुनावी बॉन्ड योजना को असंवैधानिक घोषित किया था, याद होगा आपको, और इसको लेकर के वो काफ़ी ज़्यादा बात चली थी काफ़ी दिनों तक, तो ये भी पूछा जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने अभी हीरक जयंती समारोह अपना मनाया 28 जनवरी को, और उसी दिन पीएम मोदी ने क्या किया कि सुप्रीम कोर्ट की एक नई वेबसाइट हिंदी और इंग्लिश में लॉन्च करी। साथ ही साथ में आ, सुप्रीम कोर्ट के लिए एक एक्स्ट्रा पैकेज का अनाउंसमेंट किया जिससे सुप्रीम कोर्ट का जो परिसर है वो बढ़ाया जा सके। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज रही फातिमा बीबी का अभी निधन भी हो गया था। ओके दोस्तों, ब्रह्मास्त्र Current Affairs जनवरी से दिसंबर 2023 का चैप्टर वाइज प्रश्नोत्तर माध्यम में 5000 से ज्यादा अध्याय वाय प्रश्न वन प्लस वन लाइनर ये अवेलेबल हैं। जनवरी से दिसंबर तक का बिल्कुल Updated कंटेंट है, आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं mjt ऐप पर जाकर के या फिर अमेजन से जाकर के। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ये ऑफलाइन बुक है, आपके घर तक जाएगी। इसमें हर एक मुद्दों को 2023 को बहुत ही अच्छे से शानदार तरीके से एक्सप्लेन करके लिखा गया है। यहाँ पर आपको क्वेश्चन आंसर में ऑब्जेक्टिव फॉर्म में मिलेंगे, इसके अलावा डिटेल एक्सप्लेनेशन मिलेगा और स्टैटिक जो भी जरूरी होगा वो भी मिलेगा। सबसे बड़ी बात, एरर फ्री कंटेंट है, तो आप बिल्कुल निर्भीक होकर के निश्चिंत होकर के इसे पढ़ सकते हो। अभी जो भी रिसेंट एग्जाम हुए हैं उसमें डायरेक्टली क्वेश्चन इसमें देखने को मिले हैं। आने वाला जो पीसीएस का एग्जाम है उसके लिए भी ये बहुत ही महत्वपूर्ण बुक साबित होने वाली है, तो आप इसे अभी ऑर्डर कर सकते हैं और लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, या फिर अमेजन पर जाकर के आप mjt बुक लिख करके सर्च कीजिएगा। हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की शीर्ष 300 सहकारी समितियों में पहले स्थान पर कौन सी कंपनी है? तो दोस्तों दुनिया की शीर्ष 300 सहकारी समितियों में पहले स्थान पर है इफ्को। इफ्को भारतीय कंपनी है और Indian farmers fertilisers corporation limited, आप इसका फुल फॉर्म जानते ही होंगे। तो अभी इसने टॉप 300 कोऑपरेटिव्स ग्लोबली में ये पहली रैंक हासिल की है। ये रिपोर्ट जारी किया है इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस ने। रिपोर्ट का नाम है वर्ल्ड कोऑपरेटिव मॉनिटर रिपोर्ट। इसमें इन्होंने बताया है कि प्रति व्यक्ति के हिसाब से अगर जीडीपी का कारोबार देखा जाए तो उसके अनुपात पर इफ्को जो है नंबर वन पर है। ये कृषि क्षेत्र में दुनिया के शीर्ष 10 सहकारी समितियों में भी पहला स्थान हासिल करता है। इफ्को के बारे में बात करें तो Indian farmers fertilisers cooperative limited होता है इसका फुल फॉर्म। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में की गई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है और अध्यक्ष हैं दिलीप सांघनी। अगला, हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने भारत की किस सेना के लिए 19,000 करोड़ के 200 से ज्यादा ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को मंजूरी दी?
तो भारतीय नौसेना के लिए अभी रक्षा मंत्रालय के बीच में एक डील हुई है, जिसमें भारतीय नौसेना को 200 से ज्यादा ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल मिलेंगे और ये क्रूज मिसाइल जो होंगे ये लॉन्ग रेंज वाले होंगे, ठीक है। तो 19,000 करोड़ का ये डील हुआ है और इसमें अप्रूवल मिली है भारतीय रक्षा मंत्रालय के द्वारा नौसेना के लिए। तो नौसेना के लिए स्पेशली ये डिजाइन किए जाएंगे, उन्नीस हजार से ज्यादा, उन्नीस हजार करोड़ से ज्यादा की इसकी खर्च आएगी। अच्छा, ब्रह्मोस जो आप जानते हो कि भारत और रूस के बीच का एक संयुक्त उद्यम है। भारत की ब्रह्मपुत्र नदी और रूस की मॉस्कोवा नदी दोनों के नाम से मिलकर के इसका नाम ब्रह्मोस रखा गया है। ब्रह्मोस मिसाइल का भारत प्रोडक्शन करता है, साथ ही साथ अब एक्सपोर्टेशन भी करने लगा है। फिलीपींस से 350 मिलियन डॉलर के आसपास की एक डील हुई है, जिसके तहत फिलीपींस को भारत ब्रह्मोस मिसाइलें सौंपेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में कितने प्रतिशत अप्रूवल रेटिंग के साथ पीएम मोदी फिर से सबसे लोकप्रिय वैश्विक नेता बनकर के उभरे? तो देखो जी, पीएम मोदी के आसपास भी कोई और लोकप्रियता के मामले में नहीं है। यहाँ पर लगातार पिछले कई बार से आ रही है ये रिपोर्ट लोकप्रिय नेताओं की, उसमें हमेशा टॉप पर चल रहे हैं और टॉप पर ऐसे कि गैप जो है पहले और सेकंड के बीच में बहुत दूर दूर का है। पीएम मोदी इस बार लोकप्रियता की वैश्विक रेटिंग में 78% की ग्लोबल एक्सेप्टेंस रेटिंग प्राप्त किए हैं। ये रिपोर्ट अमेरिका की एक एजेंसी है मॉर्निंग कंसल्ट, उसके द्वारा जारी की जाती है, कोई भारतीय कंपनी नहीं है। मॉर्निंग कंसल्ट सर्वे के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की जाती है। इस बार इनको 78% की रेटिंग मिली है अप्रूवल रेटिंग के साथ। तो ये हैं सबसे पॉपुलर लीडर। दूसरे स्थान पर मैक्सिको के राष्ट्रपति हैं आंद्रेस मैनुअल लोपेज, इनकी 65% की अप्रूवल रेटिंग है। आप देखो 13% का डाउन है यहाँ पर लोकप्रियता के मामले में। तीसरे स्थान पर जेवियर माइली हैं अर्जेंटीना के राष्ट्रपति। ग्यारहवें स्थान पर हैं दादाजी, ठीक है, जो बाइडन। तो ये थे टॉप नाइन Current Affairs के क्वेश्चन। जैसे कि मैंने आपसे बताया हुआ है कि अभी मैं बाहर आया हुआ हूं, तो इस वजह से अभी आपको नौ नौ क्वेश्चन ही मिलेंगे। आने वाले समय में आपको फिर से वही दस ग्यारह क्वेश्चन मिलना शुरू हो जाएंगे। और MJT education Telegram को आप ज्वाइन कर सकते हैं पीडीएफ के लिए, और वन लाइनर अगर रिवीजन चाहते हैं तो आप हमारा व्हाट्सएप चैनल भी ज्वाइन कीजिए। इसके अलावा कल जो मैंने क्वेश्चन पूछा था आपसे वो था भारत का पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र किस राज्य में है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो बिहार में है। प्रसिद्ध मेदाराम जतारा महोत्सव कहाँ से किससे संबंधित है, तो माँ और बेटी की लड़ाई से संबंधित है, ये भी मैंने आपको बताया हुआ है। आज आपको क्या बताना है, आज आपको बताना है भारत का चौवनवां टाइगर रिजर्व कौन सा है। दूसरी बात, प्रधानमंत्री जल जीवन मिशन की शुरुआत कब हुई थी। दोनों ही क्वेश्चन अच्छे क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों के बारे में डिटेल में जरूर आंसर कीजिएगा। और हाँ, ये मंथली Current Affairs फरवरी मंथ की आप जरूर देखिए, फरवरी मंथ की फर्स्ट जो आई है फर्स्ट पार्ट, उसको जरूर देखिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, इसकी क्विज पीडीएफ आपको mjt ऐप पर मिलेगी। मैं मिलूंगा आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।